नमस्कार दर्शकों फिलाल हम मौझूद है सेक्टर 16 फर्दबाद के कॉमुनिटी सेंटर में और आप देखेंगे यहाँ पर रगदान शिवर लगाया गया है अर्यारा प्रदेश प्रभारी पूर्व मुख्य मंत्री तृप्रा के विपलब कुमार जी यहां आ जाये थे और यह शिवर और आपको बता दे पंकर सिंग्या जो की जिला अध्यक्ष है युवा मोचा भाच्पा के उन्हों ने क्या कहा और उस मौके पर क्यासा रहा यह पूरा शिवर दिखाएंगे अभी हम आपके पता नहीं गांधी लेके बैठ गया वुष नाम को शादी होने के बार भी छोड़ता नहीं बढ़ रहा हो गया तब भी गांधी रख देता है तो इच परिवार बात एक सर्णनेंड को पेचना है वो भाचपा में नहीं आप कहीं भी दिखाने सकते तो एक परिवार को लेक कि इनके बेटा है इसलिए आके वर्याना का फ्रदेशत बन जाएगा जिलत बना जाएगा इनका बेटा है यह भाजपा पे नहीं है कि कॉंग्रेस में और बाकी सब्सक्राइब सर मोधी जी आपको आरसस के कुशल कारकरता के रूप में समझते हैं और जब आपने तीफा दिया उसके बाद आपके करीबी को सीम पत सौप दिया गया लेकिन ना आप खुद विचलित हुए ना आपने जो आपके और लोग विचलित हो रहे थे उनको भी यूटरन पर ले आ सबसे पहले आज फाइदाबाद के उनको पहला है हरियाना में तो फाइदाबाद की क्या यूवा मोर्चा उनका बहुत अभी नंदन और स्वागत करता है और वो तिरुपुरा के पूर्फ सीम रहे और हमारा सौबाक है कि वो हमारे हरियाना के परभारी बने उनका एक्स्पिरियंस उनका सब कुछ हमें काम आएगा क्योंकि उन्होंने 25 साल पुरानी कॉमिनिस्ट की पार्टी उखाडी थी जब वो परदेश सबसे बड़ी चीज है उन से पूछेंगे तो यहीं की बात बोलेंगे पहले मैं कुछ नी था उन्होंने सीम बनाया उन्होंने यह मुझे भरियाना का परभारी बना दिया और आपको एक मैं जानकारी देना चाहता हूं कि नौर्थ इस्ट के पहली वार कोई परभारी बने सबसे बाइब करें जाते हैं जैसे कि मैं वार बार कहता हूं आपको और आज भी दुबारा आपके मादयम से बोलना चाहता हूं कि मैं भारतिये जंता मेरे साथ आगे आते हैं और देखने आप यहां भी सारे युवा ही आपको मिलेंगे युवा मोर्चा तो मतलब युवा मोर्चा क्या नाम है जी मेरे नाम गौत मड़ाना है जी में दूंगा मैंने किटली रखिए मैं पर देश जी के बाद देने वाल हूँ जैसा कि आप पूछ देते कि यहां पे इतने युवा कैसे दिख रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहूं कि हमारे पंकर सिंग्ला जी ने जो आवान झाल जी में आपको बाद लूए जो आगले जी चूछ आपको बेंगा जाना है कि यहां।